मॉडर्न मेडिकल साइंस ने एक से बढ़कर एक असाध्य बीमारियों का इलाज संभव कर दिया है, लेकिन आज भी ऐसी कई समस्याएं हैं जिन्हें मानव अपने लिए अभिशाप मानता है। ऐसी एक समस्या है गंजापन, जो चाहता तो कोई भी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इसका सामना करना पड़ता है। हालांकि अब वाराणसी के काशी हिंदू विश्वविद्यालय के मेडिकल कॉलेज के डर्मोलॉजिस्ट विभाग ने गंजेपन का इलाज ढूंढ लिया है। बीएचयू के डॉक्टरों ने बहुत ही कम खर्च और कम वक्त में इसका कारगर इलाज खोज निकाला है। आपको बता दें कि पीआरपी एक्टिवेटर तकनीक में डॉक्टरों ने एक एक एक्टिवेटर का प्रयोग करके ये सफलता हासिल की है। इलाज की इस तकनीक में 15 एमएल खून, 30 एमएल की थेरेपी और 6 महीने के इंतज़ार के बाद गंजापन खत्म हो जाता है और खर्च भी सिर्फ दो हज़ार रुपये आता है। इस रिसर्च का प्रकाशन बीते दिनों इंडियन जर्नल ऑफ डर्मेटोलॉजिस्ट में भी हो चुका है। बीएचयू आईएमएस के senior dermatologist professor Satyendra Kumar और डॉक्टर शैलेश सिंह ने इस पर मिलकर रिसर्च की है। बीएचयू के सर सुंदरलाल अस्पताल में पिछले छः महीने से लोगों का इलाज भी शुरू हो चुका है, जिसके काफ़ी अच्छे नतीजे सामने आए हैं। इस थेरेपी से इलाज करवाने वाले लोगों के सिर पर 90 प्रतिशत तक बाल वापस आ चुके हैं। इसका प्रयोग 500 से ज़्यादा मरीजों पर किया जा चुका है। इस पीआरपी एक्टिवेटर थेरेपी के बारे में ज़्यादा जानकारी देते हुए senior dermatologist professor Satyendra Kumar ने बताया है कि कुल चार कैटेगरी में बांटकर इसका इलाज किया जाता है। पहले में खाने की दवा, दूसरे में लगाने की दवा, तीसरे में लगाने की दवा के साथ पीआरपी और चौथे में यानी कि आखिरी कैटेगरी में सिर्फ पीआरपी ट्रीटमेंट दिया जाता है। अंतिम ट्रीटमेंट काफ़ी तेज़ी से रिकवर करता है, जिसमें दवा का सेवन भी नहीं करना पड़ता है। उन्होंने आगे बताया है कि पीआरपी एक्टिवेटर थेरेपी में गंजे इंसान के सर से उस हिस्से में इंजेक्शन दिया जाता है जहां से बाल उखड़ चुके हों। पीआरपी में एक्टिवेटर को भी मिलाया जाता है, जो प्लेटलेट्स को एक्टिवेट करने में सहायक होता है। उन्होंने बताया है कि इस थेरेपी के इस्तेमाल के बाद मोटाई तीन और चार गुना तक बालों की बढ़ जाती है।